राधे बड़ी प्रसंचित लग रही हो अच्छा लगा तुम्हें देख कर कि तुम आज भी मुस्कूरा रही हो पर अंतु आप विचलित से मालूम होते हैं क्यूं सक्पकाय खड़े हैं खेर छोड़िये जाने दीजिये चलिए ये बताईए कैसे हैं आप त्वार कादीश राधे तुम तो मुझे काना काना केकर पुकारती थी तुम्हारे मुख से ये द्वार कादीश का संबोधन मुझे भीतर से घायल करक्या अब तुम तो मुझे द्वार कादीश ना कहो ठीक है चलिए ये बताईए मुझे से बिचरने के बाद आपका जीवन कैसा रहा राधे सच कहूँ तो तुम्हारे याद भी बहुत आई और ये मुझे जैसे आशू भी बहे मेरे साथ इसा कुछ नहीं हुआ ना तो तुम्हारी याद आई और नाही कोई आशू बहा आखों में सदा तुम रहते हो कहीं आशूं के साथ था तुम भी ना भेजो इसलिए हम रोते भी नहीं थे परंतू राधा, आज तुम्हारी वाणी में वो मिठास नहीं दिख रही क्या, क्या मैं तुम्हां लियो पहले बना शाम ना रहा क्या मुझे में कोई बदलाफ आ गया है अपनी जीत का खोया हुआ, एक आइना दिखाऊं मैं आपको कुछ करवे सच, अगर सुन पाओ, तो सुनाओ मैं आपको आपने कभी नहीं सोचाना कि आप कितने बिछड गए है वो यमुना के मीठे पानी से अपनी जिन्दकी की शुरवात की और समंदर के खारे पानी तक पहुँच गए अपनी एक उंगली पर चलने वाले सुदर्शन चक्र पर भरोसा करा और दूसरी उंगली पर बशने वाली बासुरी को भूल गए जो उंगली सुदर्शन चक्र उठा कर लोगों को विनाश से बचाती थी प्रेम से अलग होने के बाद क्या-क्या रंग दिखाने लगी सुदर्शन चक्र उठा कर विनाश के काम आने लगी पर अंतु राधा यदि यदि मैं ऐसा ना करता तो दुष्टों का संघार केसे होता पर राधा राधा में तुम्हाले अंदर से वही काना हो आप समझे ही नहीं कि काना और दुवार का दीश में क्या अंतर है मैं फिर से समझाती हूँ अगर आप काना होते तो आप स्वेम सुदामा के पास चाते परन्तु आप दुवार का दीश हैं इसलिए सुदामा को आपके पास आना पड़ा क्योंकि जो प्रेम से जीता है वो खुद दुखी रह सकता है परन्तु परन्तु दूसरों को तो कभी नहीं पहुंचा सकता आपने अपनी पूरी सेना कोर्वों को सौब दी और अपने आपको पांडवों के तरफ कर लिया आप जैसा महाग्यानी उस अरजुन का रच चला रहा था जो उस पर बैठकर आपी की सेना को मार रहा था राजा तो पालक होता है ना सेना का रक्षक होता है अपनी सेना को यूँ मरते देख आपने जरासी भी कंगना नहीं चागी थी कैसे चागती आप तो प्रेम से शून्य हो गए थे और इसका परिणाव आज भी लोगों को बुगतना पड़ रहा है सरा प्रित्वी लोग पर छाग कर तो देखिए आपकी रची उस महाभारत से प्रभावित होकर आज एक देश दूसरे देश से लड़ रहा है दुरपदी को चीरहरण से बचाया परंतु अगर वो आपि की माया थी आपि की रचना थी तो दुरपदी को चीरहरण की नवबत तक यूं चाना पड़ा क्यूं अपमानत होना पड़ा? उसी का कारण है जो आज प्रित्वी पर न जाने कितनी लड़कियों के साथ क्या जवाब है इसका क्या उत्तर है इसका इसका उत्तर ये है कि अब वो समय आ चुका है जब मुझे दोबारा प्रिस्वी पर एक अफ़तार लेना हुगा एक बार फिर से लोगों के कश्ट मिटाने होंगे संसार में एक बार फिर से प्रेम की लोग को जगाना होगा अब आप मेरी बात समझ गए काना क्योंकि आज भी धर्ती के लोग युद वाले द्वार का दीश पर नहीं प्रेम वाले खाना पर भरोसा करते हैं आज भी धर्ती पर चाकर देखो हर घर में हर मंदिर में सिर्फ मेरे साथ ही खड़े नजर आओगे आप गीता के घ्यानी है उसके घ्यान उसके महत्व की बात करते हैं जिस गीता में मेरा दूर दूर तक नाम नहीं फिर भी लोग उसके नाम पर राधे-राधे करते हैं हाँ राधे मैं समझ गया कि यदि मैं प्रेम को महत्व देते हुए चलता तो मैं पृत्वी को इतने बड़े महायुद और कहरम से बचा पाता पर अंतु जो तब नहीं हुआ वो आप अवश्य होगा तभी जाके संसार में शान्ती आईगी और विश्व का कल्यान होगा मैं आश्रा कट्टा हूँ कि यह संसार मेरे प्रेम के पत्चिनों पड़ चले ना कि क्रोध के